स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपको Mahabharat और पुराणों की अद्भुत और रहस्यमयी कहानियों से रूबरू कराते हैं। आज हम जानेंगे एक ऐसे महापुरुष की कहानी जिनका जन्म मां के गर्भ से नहीं हुआ था। जी हां, हम बात कर रहे हैं Mahabharat के महायोद्धा कुरुवंश के राजगुरु महान कृपाचार्य की। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस रोचक और अनोखी कहानी को। Mahabharat के प्रमुख पात्रों में से एक कृपाचार्य का जन्म किसी साधारण तरीके से नहीं हुआ था। उनकी कहानी जितनी विचित्र है, उतनी ही प्रेरणादायक भी है। कृपाचार्य का जन्म द्रोणाचार्य के समान ही एक अद्भुत और असाधारण तरीके से हुआ था। शरद्वान की घोर तपस्या और धनुर्वेद में निपुणता देखकर देवराज इंद्र भयभीत हो गए। उन्होंने अपने स्वभाव के अनुसार शरद्वान की तपस्या में विघ्न डालने के लिए जानपदी नाम की अप्सरा को धरती पर भेजा। वह शरद्वान के आश्रम के बाहर आकर उन्हें लुभाने की चेष्टा करने लगी। चूंकि वह अत्यंत सुंदर थी, इसलिए उस अप्सरा को देखकर आर्षि शरद्वान के हाथों से धनुष बाण गिर गए। चूंकि वे एक ब्रह्मचर्य जीवन जीते थे, इसलिए वे बहुत ही संयमी थे और उन्होंने स्वयं को रोक लिया, लेकिन उनके मन में कुछ समय के लिए विकार आया, इसलिए अनजाने में ही उनका शुक्रपात हो गया। वे उसी क्षण खड्डे हुए और अपने धनुष, बाण, मृगचर्म तथा उस अप्सरा को भी पीछे छोड़ धाच कर चले गए। उनका वीर्य सरकंडों पर गिरा था, इसलिए वह दो भागों में बट गया। उसके एक भाग से एक कन्या और दूसरे से एक पुत्र की उत्पत्ति हुई। उसी समय संयोग से राजा शांतनु वहां से गुजरे। उन्होंने कुटिया से बालकों के रोने की आवाज सुनी और वे कुटिया में चले गए। वहां उनकी नजर उस बालक व बालिका पर पड़ी। महाराज शांतनु को उन पर दया आ गई और उन्होंने उन्हें उठा लिया और अपने साथ ले आए। उन्होंने बालक का नाम रखा कृप और बालिका नाम रखा कृपी, और दोनों बड़े होकर महान विद्वान बने। कृपाचार्य को उनकी अद्भुत विद्या और ज्ञान के कारण कौरव और पांडव दोनों ने अपने गुरु के रूप में स्वीकार किया। Mahabharat युद्ध के दौरान कृपाचार्य ने कौरवों का साथ दिया, लेकिन उनकी विद्या और ज्ञान का सम्मान पांडवों ने भी किया। उनकी महानता और विद्वता के कारण उन्हें आज भी याद किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी कृपाचार्य के अद्भुत जन्म की कहानी। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। हमें कमेंट्स में बताएं कि आपको अगली कहानी किसकी सुननी है।